नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक अनोखे देश के बारे में। एक ऐसा देश जहां महिलाओं का पैंट्स पहनना मना है। जी हाँ दोस्तों, जहां महिलाओं को पैंट्स पहनना तक भी एक आरोप माना जाता है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। एक तरफ दुनिया को बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है, वहीं कहीं ऐसी भी जगहें हैं जहां मानव अधिकार भी जीवित नहीं है। यहाँ कोई बिना इजाज़त चू से चाह भी नहीं कर सकता। और ऐसा एक अनोखा और विचित्र देश है नॉर्थ कोरिया, यानी कि उत्तर कोरिया। एक ऐसा देश जहाँ के लोगों को ये भी नहीं पता कि बाहर की दुनिया में क्या हो रहा है। उत्तर कोरिया में खुद की मर्जी से बाल नहीं कटवा सकते। यहाँ महिलाओं के लिए 28 और आदमियों के लिए 10 तरह की हेयर स्टाइल है। उत्तर कोरिया में हर घर में सरकार द्वारा नियंत्रित रेडियो लागू हुआ है। नागरिकों को इसे बंद करने की अनुमति नहीं है। उत्तर कोरिया में हर पाँच साल में एक इलेक्शन होता है, लेकिन लोगों के पास चुनने का विकल्प एक ही होता है। तो जरा सोचिए, इस कानून का क्या फ़ायदा। उत्तर कोरिया में ऐसे अनोखे नियम और कानून मौजूद है। ऐसा ही एक कानून है, उत्तर कोरिया में कोई जीन्स नहीं पहन सकता और उसके साथ साथ महिलाएं पैंट्स भी नहीं पहन सकती। ऐसी सोच और ऐसे कानून बनाने वाले राष्ट्रपति का नाम है किम जोंग, जो उत्तर कोरिया के राष्ट्रपति है। किम जोंग का यह मानना है कि महिलाओं के पैंट्स और पुरुषों का जीन्स पहनना ये सब एक अमेरिका कल्चर की देन है और इस कल्चर को यहाँ के राष्ट्रपति यानी कि किम जोंग को अमेरिका का कल्चर अमेरिका का कल्चर बेहद ही घटिया लगता है, जिसके चलते किम जोंग ने ऐसे कपड़े पहनने पर आरोप लगा दिया है। सबको ये बात झूठी लगेगी, पर नॉर्थ कोरिया में सच में ये हो रहा है और इस नियम का पालन न करने वाले लोगों को सज़ा का सामना करना पड़ता है। और ये सब तो हैरान करने वाली बात नहीं है, क्योंकि उत्तर कोरिया में ऐसे नियम बहुत ही मामूली बात है। तो दोस्तों, ये थी हमारी जानकारी।